Good morning all of you welcome you all student in our Ascent online class आज की हमारी क्लास है क्लास फ़र्स्ट के लिए और आज का हमारा सब्जेक्ट है हिंदी। तो बच्चों, आप अपनी हिंदी की बुक निकालो। जैसा कि बच्चों, हमने पिछली क्लास में पार्ट पाँच है जो यहाँ तक पढ़ लिया था। आज अपन इसके आगे से पढ़ेंगे। ई की मात्रा है ये, बड़ी ई की मात्रा। बच्चों, मेरे साथ साथ पढ़ो और समझो। गीता मीठी लीची लाई, महारानी तारावती राजधानी आई, दीपावली की मिठाई लाई, शीतल नारियल पानी पी, चमकीली तितली मनमानी मत कर, नानी कीमती हीरा लाई, मछली नगीना निगल गई, भाभी पनीर की तरकारी बना, चाची जी दादाजी की घड़ी लाई। तो देखिए बच्चों, यहाँ पे लाल रंग की एक लाइन खींची हुई है। लाल रंग के अंदर क्या है? बड़ी ई की मात्रा। तो आपको ये बात ध्यान में रखनी होगी कि बड़ी ई की मात्रा कहाँ पे लगी हुई है। तो गीता में कहाँ पे है? ग के पीछे गीता, मीठी मीठी में दोनों के पीछे है, म के पीछे भी है और ठ के पीछे भी है। मीठी, लीची लीची में भी दोनों पे है। लाई, महारानी म हा हा आ की मात्रा है, रा में भी आ की मात्रा है, लेकिन न के पीछे क्या है? बड़ी की मात्रा। तारावती तारावती में त के पीछे बड़ी की मात्रा। राजधानी, न के पीछे बड़ी की मात्रा। दीपावली, दीप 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 में बड़ी की मात्रा और ल के पीछे बड़ी की मात्रा। इस तरीके से आपको ये पढ़ पढ़ के ऐसे समझना पड़ेगा। गाओ गुनगुनाओ। इधर उधर उड़ती है तितली, जगमग जगमग करती तितली, कभी हाथ न आती तितली, उड़ती मन को हरती तितली। तो देखो यहाँ पे एक छोटी सी तितली के बारे में कविता बताई हुई है। इधर उधर उड़ती है तितली, आपको पता ही है ये तितलियाँ देखो दो, ये आपको पता है इधर उधर उड़ती रहती है। जगमग जगमग करती तितली, कभी हाथ ना आती तितली। अपन इतना पकड़ने की कोशिश करते हैं लेकिन ये कभी अपने हाथ में नहीं आती है। उड़ती मन को हरती तितली, जब ये उड़ती है तो मन को हर लेती है, मतलब अपना मन है जो अपन हार जाते हैं तितली को देख के, उनके ऊपर अपना मन आ जाता है। तो ये पूरी चार कवि लाइनों में क्या है? बड़ी की मात्रा है। उड़ती, उड़ती में देखो बड़ी की मात्रा, तितली ल के पीछे बड़ी की मात्रा, जगमग जगमग करती तितली तो त के पीछे बड़ी की मात्रा, कभी हाथ ना आती तितली, उड़ती मन को हरती तितली। उसके बाद में देखो, मीठा मीठा रस यह पीती, कभी न पीती पानी, दादी कहती बड़ी सयानी, तितली रानी तितली रानी। देखो ये दो लाइनें और है तितली की कविता में। मीठा मीठा रस यह पीती है, आपको सबको पता है, ये फूलों पर मंडराती रहती है, रस पीती है। कभी न पीती पानी, या पानी कभी भी नहीं पीती, सिर्फ रस पीती है। दादी कहती बड़ी सयानी, तितली रानी तितली रानी। जो दादी जी है वो कहती है कि तितली बहुत ही चालाक होशियार होती है, सयानी होती है, तितली रानी तितली रानी। तो देखिए बच्चों, इस पूरे पाठ में आपके इस पूरी कविता में बड़ी की मात्राओं के शब्द हैं। तो आप एक रफ कॉपी लोगे, उसके अंदर हो सके जितना आप इसको लिखने का, पढ़ने का, बोलने का, उच्चारण करने का प्रयास करोगे। अब ऑनलाइन शिक्षा के माध्यम से तो हम आपको इतना ही बता सकते हैं, लेकिन आपको घर पे कम से कम एक घंटा है जो पढ़ाई करनी ही है हमेशा। आपको सिर्फ होमवर्क करके नहीं बैठना है, आपको इसको समझने का, इसको पढ़ने का पूरा पूरा अभ्यास करना है। तो आज के आपका ये पाठ भी होता है पूरा, और आज का आपका होमवर्क, होमवर्क है पेज नंबर सत्रह पे। देखिए बच्चों, आपको ये होमवर्क पूरा करना है। चित्र के नाम पर सही साइन निशान लगाओ। देखो किसका चित्र है, घड़ी, तो घड़ी लिखा हुआ है तो घड़ी के आगे निशान लगा दिया। यह क्या है, दीमक है या दीपक है? दीपक है तो दीपक के ऊपर निशान लगा दिया। यह किसका फोटो है, चील का या झील का? चील का है तो चील के ऊपर निशान। यह क्या है, तीर, तो तीर के ऊपर निशान। यह क्या है, मछली, मछली के आगे निशान लगा दिया। यह क्या है, हाथी, हाथी के आगे निशान लगा दिया। अब दूसरा, वर्ण और मात्रा जोड़कर शब्द लिखिए। देखो ग धन ई की मात्रा धन त धन आ की मात्रा, तो क्या बन गया, गीता। लीची, ल धन ई की मात्रा धन च धन ई की मात्रा, लीची। प धन प धन ई की मात्रा धन त धन आ की मात्रा, पपीता। म धन ई की मात्रा धन ठ धन आ की मात्रा, मीठा। ग धन ड धन ई की मात्रा, घड़ी। न धन ग धन ई की मात्रा धन न धन आ की मात्रा, नगीना। चित्र देखकर वाक्य पूरे कीजिए। मीना किताब उधर रख, दादी आम लाई, चाचा जी लीची खाकर जाइए, बबली तितली इधर रख।
तो बच्चों, आपका आज का ये होमवर्क है, आपको एक भी फ़ोटो नहीं बनानी है, आपको सिर्फ नाम लिखने हैं। पहले में भी आपको नाम लिख के राइट लगाना है, दूसरे में आपको पता ही है सारे वर्ण और मात्रा को जोड़कर नए शब्द बनाने हैं। तीसरा है जो आपको पूरे वाक्य लिखने हैं जिसमें ये फोटोज बने हुए हैं, आप फोटोज नहीं बनाना, ऐसे ही लिखना। मीना किताब उधर रख, दादी आम लाई, चाचा जी लीची खाकर जाइए, बबली तितली इधर रख। इस तरीके से आपको यह होमवर्क करना है। ठीक है बच्चों, thank you.